चन्डिगर नगनिगम चनावों की आज घोशना कर दी गई है राज्य चनाव आयूपत राकेश महता ने इसकी घोशना की चनावी प्रक्रिया 22 नवंबर से शुरू हो जाएगी 22 नवंबर को नामंकर पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी 29 नवंबर तक सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक नामंकर पत्र भरे जाएगे 30 नवंबर को नामंकर पत्रों की छटनी का काम किया जाएगा जबकि 3 दिसंबर तक नाम वापस लिये जा सकेंगे चुनाव अयोग की और से मतदान के लिए सभी तैयारिया पूरी कर ली गई हैं 18 दिसंबर को 460 पोलिंग भूथों पर मतदान सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक होगा शहर में कुल वोटर्स की गिंती 5,7,190 की गई है जिनमें पुरिश मतदाता 2,70,378 है और महिलाएं 2,36,819 है जबकि 13 ट्रांसजेंडर है नॉमनेशन जो है वो 22 नॉम्बर 2016 से नॉमनेशन होगा और 29 नॉमबर 2016 को लास्ट डेट अफ नॉमनेशन साथ दन के बाद है और स्कूटिनी है तैस तारे है को और लास्ट आफ वीड्राल होगा मैं Max 3 builders और डीट अफ पूल है 18 बार 2जार 2016 और कांटिंग होगी वे Kah that और and Code कॉणडक्त आज लागु है už आज से को इनाउगरेशन नहीं हो सकता कई फानेंशल स्कीम ने अनाउंस हो सकती टोटल वोटर्स हैं हमारे पांच लाग साथ हजार एक सो नबबे जिसमें की मेल हैं दो लाग सतर हजार तीन सो अठावन और फीमेल्स हैं दो लाग साथ हजार आठ सो उन्नेस और तेरा हैं थर्ड जेंडर चुनावों के घोशना होते ही शहर में मौडल कोड आफ कंड़क्ट भी लागू हो गया है अब कोई भी उधगाटन या और कोई सरकारी कारिक्रम नहीं हो सकेगा राज्य चुनाव आयोक्त राकेश महता ने कहा कि इस बार उमीदवार को अपने नामंकन पत्र के साथ दो ब्लाक अन वाइट फोटो भी देनी होंगी नामंकन पत्र भनने के लिए 6,000 रुपए जमा करवाने होंगे जबकि एसी उमीदवारों को 3,000 रुपए जमा करवाने होंगे चुनाव प्रचार में उमीदवार तीन गाडियों से ज़ादा गाडियों का इस्तिमाल नहीं कर पाएगा वोटिंग होगी आठ बजे सुबह से लेके पांच बजे शाम तक और लास कैंपेइनिंग खतम होगी पांच बजे सतरा तारिक को कैंपेइनिंग पीरिड खतम हो जाएगा 24 गंटे पहले 3,25,000 इस बार हम लोग ने लिमिट रख किये है एक वाड एक कैंडेट के लिए खर्चा करने के लिए चुनाव आयो की और से इन चुनावों के लिए साथ रिटर्निंग ओफिसर तीन इलेक्शन अब्जर्वर्स तथा तीन इलेक्शन एक्स्पेंडिचर अब्जर्वर्स मियुक्त किये गए है कैमरा मैंन बलविंदर आरे के साथ कुल्दीब कुमार की विरो रिपोर्ट नैशनल बस के लिए